हेलो फ्रेंड्स, तो मैं जा रही हूँ Gaya दो दिनों के टूर पे घूमने फिरने और मस्ती करने। अभी बज रहे हैं रात के डेढ़ और मैं चली अपने प्लेटफॉर्म की तरफ। तो आप देख सकते हैं ये प्लेटफॉर्म कितना खाली है, दिन में तो यहाँ पैर रखने की भी जगह नहीं होती है। ओके, तो मैं ये आपको बता दूं, मेरी जो ट्रेन थी उसका टाइम था रात के दो बजे और उस ट्रेन ने आने का कष्ट किया रात के तीन बजे। और मैं क्या बताऊं, नींद से मेरी क्या हालत हो रही थी और मेरे चेहरे का हाल कुछ ऐसा था। एनी how, मैं यहाँ आपको एक सजेशन दे दूँ, अगर आप कभी भी बिहार जाने का प्लान बना रहे हो तो आप कोशिश करो एटलीस्ट आप थर्ड एसी में टिकट लो, because जो स्लीपर बोगी है उसका हाल बिल्कुल जनरल जैसा होता है। मैंने तो पैसे बचाने के चक्कर में स्लीपर में टिकट ले लिया था, बट इतनी भीड़ थी कि वॉशरूम जाना भी मुश्किल था। खैर, कैसे भी मैंने अपना सफ़र पूरा किया। और ये है नेक्स्ट डे और मेरी हालत कुछ ऐसी है। और स्टेशन पहुंचने के बाद मुझ में बिल्कुल भी ताकत नहीं थी कि मैं बहुत घूम घूम के होटल ढूंढूं, तो मैंने जंक्शन के पास ही एक होटल ले लिया। ये आप देख सकते हैं उसका स्लिप। और आइए मैं आपको होटल का रूम टूर दे दूं। सी, अभी बज रहे हैं दोपहर के बारह और ब्रेकफास्ट हमने किया नहीं है, तो हम जा रहे हैं डायरेक्ट लंच करने। और मैंने एक यूट्यूब वीडियो में देखा था इस राजस्थानी भोजनालय के बारे में, तो मैंने सोचा क्यों ना ट्राई किया जाए। तो वहाँ पे हमने एक थाली ऑर्डर किया और ये रहा उसका मेन्यू, आप देख सकते हैं। और मुझे इनका खाना काफ़ी पसंद आया, स्पेशली सत्तू पराठा, जिसे बिहार में मकुनी भी कहते हैं। सो, अपना लंच फिनिश करने के बाद हम पास ही स्थित Gaya म्यूज़ियम घूमने गए। और यहाँ फ़ोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी अलाउड नहीं थी, तो मैंने यहाँ पे कोई भी वीडियो नहीं बनाया। म्यूज़ियम घूमने के बाद अब जो हमारा नेक्स्ट स्टॉपेज है वो है Vishnupad temple. यह मंदिर एक बहुत पुराना हिंदू मंदिर है और जब मैं इस मंदिर में गई तब मुझे इस मंदिर के बारे में जानने को बहुत कुछ मिला। तो ऐसी मान्यता है गयासुर नामक एक राक्षस था जिसे कठोर तपस्या करने के बाद एक वरदान प्राप्त हुआ कि जो भी उसे छुएगा उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। और जिस मोक्ष को प्राप्त करने के लिए लोगों को कठिन तपस्या करनी होती है, उस मोक्ष को अब लोग बहुत ही आसानी से प्राप्त करने लगे सिर्फ गयासुर को छूने से। ये देख भगवान विष्णु ने गयासुर को पृथ्वी के नीचे जाने को कहा और उसके सर पे अपना दाहिना पैर रख के उसे धरती के अंदर ढकेलने लगे और इस तरह उनके पैरों के निशान वहाँ पड़ गए। और मैं यहाँ आपको एक बात बता दूँ, यहाँ पे फ़ोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है, तो मोबाइल आपको बाहर ही जमा करके जाना होगा। और ये रहा मंदिर के बाहर का नज़ारा। और मंदिर के बाहर बहुत सारे लोग आपको लस्सी बेचते हुए मिल जाएंगे, तो हमने भी ट्राई किया and I would rate it six out of ten.
मंदिर में दर्शन करने के बाद अब हम पास से स्थित देवघाट की तरफ जा रहे हैं, जो Falgu nadi पर स्थित है। और ये रही Falgu nadi. इसे देखकर आपको ऐसा लग रहा होगा ये तो खाली ज़मीन है, मगर नहीं, ये नदी है। तो आइए अब मैं आपको ले चलूँ सीता सेतु पे। और इस सेतु का यूज़ नदी के एक पार से दूसरे पार जाने के लिए किया जाता है और इस पे गाड़ियाँ नहीं चलती हैं। So let's go. दोस्तों, मैं आपको Falgu nadi के बारे में कुछ बता दूं। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि इस Falgu nadi को सीता माता ने श्राप दिया था और इस स्टोरी के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगी, मगर उसके पहले मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाती हूँ। अभी हम पुल पे चल रहे हैं और पुल पे चलते हुए हमने एक स्क्रीनशॉट लिया अपने मोबाइल में, ये आप देख सकते हैं सी। और आपको दिख रहा होगा कि ये नदी बना हुआ है और हम सेतु पे खड़े हैं। और ये है एक्चुअल व्यू जो हमने वहाँ पे कैप्चर किया था, जो दिख रहा है। नदी में थोड़ा बहुत तो पानी है, ठीक है। और आपको मैं अभी 360 डिग्री एंगल से दिखाती हूँ कि ये कैसा दिख रहा है। और ये देखिए पुल दूसरी तरफ से कैसा दिख रहा है। चारों ओर रेत ही रेत है और कुछ भी नहीं है इसके अलावा। ऐसा कहा जाता है कि जब आप गड्ढा खोदेंगे लगभग लगभग 7 से 8 फीट, तब जाके आपको इसके नीचे पानी मिलेगा। और कहीं-कहीं आपको पानी दिख भी रहा होगा जहाँ लोगों ने गड्ढा खोदा है। सी इस तरफ हल्का सा उन्होंने लगता है गड्ढा खोदा है, इसलिए यहाँ पे पानी है। तो इस सेतु पे घूमने और पिक्चर्स क्लिक कराने के बाद अब हम जा रहे हैं Falgu nadi की तरफ। और जब मेरे हस्बैंड पहली बार इस नदी को देखे थे तो वो तो बिल्कुल शौक ही हो गए थे। और जैसा कि हमने सेतु पे किया था, हमने वहाँ खड़े होकर स्क्रीनशॉट लिया था अपने मोबाइल में अपने लोकेशन का, तो यहाँ भी हमने वही किया। और जब आप देखेंगे स्क्रीनशॉट तो आपको लगेगा हम बिल्कुल नदी के बीच में हैं, और एक्चुअली में हम जहाँ पे खड़े हैं वहाँ पे चारों ओर रेत ही रेत है। तो जैसा मैंने आपसे पहले कहा था कि मैं आपको यहाँ की स्टोरी बताऊंगी, तो ऐसा कहा जाता है राम जी, लक्ष्मण जी और सीता माता दशरथ जी का श्राद्ध करने Gaya आए थे। तो जब राम और लक्ष्मण जी सामान जुटाने कहीं दूर गए थे, उस वक्त सीता माता को ऐसा एहसास हुआ कि, कि राख आकृति बनाकर कुछ कहने की कोशिश कर रही है। माता समझ गईं कि श्राद्ध का समय निकला जा रहा है और उन्होंने रेत के पिंड बनाए और वहाँ मौजूद Falgu nadi, गाय, तुलसी, अक्षयवट और एक ब्राह्मण को साक्षी मानकर पिंडदान कर दिया। जब भगवान राम और लक्ष्मण वापस आए तो उन्होंने श्राद्ध के बारे में पूछा। तब Falgu nadi ने उनके गुस्से से बचने के लिए झूठ बोल दिया। तब माता सीता ने गुस्से में आकर उन्हें श्राप दे दिया और उसके बाद से नदी भूमि के नीचे बहती है।
जब हम देवघाट से लौट रहे थे तब मुझे ये पोस्टर दिखा और मुझे तब पता चला कि यहाँ पितृपक्ष मेला भी लगता है, जो कि पिछली बार सितंबर के महीने में लगा था। अब इतना घूमने के बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टॉपेज था वो है सूर्यकुंड। सूर्यकुंड जो देवघाट है उसके बगल में ही है, कुछ दूर पर। और ये देखिए सूर्यकुंड। जब हम कुंड पर पहुँचे थे तो वहाँ काफ़ी धूप थी, इसलिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कोई भी नज़र नहीं आ रहा है।
सूर्य कुंड के बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टॉपेज है वो है मंगला गौरी टेंपल, जो कि लगभग लगभग वहाँ से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पे था और हमने यहाँ माता के।
दर्शन किए। अब इतना घूमने फिरने के बाद हमें भूख लगी थी और शाम का समय भी हो गया था, तो हमने सोचा क्यों ना पेट पूजा किया जाए। तो जो हमारा फर्स्ट स्टॉपेज था वो है केसरी चाट। इसके बारे में मैंने एक यूट्यूब वीडियो में देखा था, तो मैंने सोचा चलो वहाँ जाके ट्राई किया जाए और मैंने इसे ट्राई किया और मुझे इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा नहीं लगा, मैं सच बताऊँ तो, पर फिर भी ठीक है, सिक्स आउट ऑफ टेन। और इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टॉपेज है वो है टावर चौक के अपोजिट संतोष जी चाय वाले। ये नींबू की चाय बनाते हैं और जहाँ वो चाय लगाते हैं वो देखिए लोकेशन कुछ ऐसा दिख रहा है। एंड I must say उनकी चाय बहुत टेस्टी थी। मैंने थोड़ी चाय पी भी ली है, उसके बाद मैंने ये पिक लिया था और लगभग लगभग ये एरिया जहाँ वो अपने स्टॉल लगाते हैं कुछ ऐसा दिखता है। So it was so good and I would rate it nine out of ten. इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टॉपेज है वो है ज्ञानीनाथ इमरती भंडार और ये रहा उसका menu. I don't know why but मुझे इमरती का टेस्ट कुछ खास पसंद नहीं आया। मैंने उस शॉप की और भी अलग आइटम्स को ट्राई किया और मुझे वो आइटम्स इमरती कंपैरिजन में ज़्यादा बेहतर लगे। अब इतना कुछ हमने ट्राई कर लिया है तो गया कि फेमस तिलकुट कैसे मिस कर सकते हैं। तो हम अभी आए हैं जौहरी जी की दुकान पे। अभी हमारा पेट काफ़ी भरा भरा लग रहा था तो हमने Anarsa, लाई के लड्डू और तिलकुट तीनों चीज़ दो दो पीस पैक करा लिया। जब आप Gaya जाएंगे तो आपको ये आइटम्स बहुत सारी दुकानों में बिकता हुआ नज़र आएगा और रेलवे स्टेशन के बाहर तो लगभग लगभग लाइन से दुकानें लगी हुई हैं जहाँ पे कि आपको ये आइटम्स मिल जाएंगे। ओके, तो यहाँ के बाद जो हम नेक्स्ट शॉप पे जा रहे हैं वो है प्रकाश मिष्ठान भंडार। यहाँ हमने परवल की मिठाई और छेना खुरमा पैक कराया और दुकान में जब मैंने कचौड़ी देखा तो मेरे तो मुंह में पानी आने लगा और मैंने सोचा चलो खा ही लिया जाए। ऑल्दो मेरा पेट काफ़ी भरा हुआ था बट स्टिल मैंने कचौड़ी खाया and it was tasty I must say. और चूँकि हम बिहार में थे तो मैंने सोचा कि क्यों ना हम सत्तू और चूड़ा खरीद लें, क्योंकि वहाँ का सत्तू और चूड़ा मुझे पसंद है। तो इतना कुछ खाने पीने और शॉपिंग करने के बाद अब वक्त है वापस लौटने का और मेरी हालत तो बिल्कुल ऐसी थी, I was so stuffed and so tired, तो मैं तो होटल जाते ही तुरंत सो गई थी। सो, अब हमारे नेक्स्ट डे का टूर Bodh Gaya का है और ये वीडियो आप Gaya tour part 2 में देख सकते हैं। Thank you for watching, like, share and subscribe.